तो guys red button को लेके जो हमारे बीच में deal हुई थी उस deal के मुताबिक मैंने आपको last वीडियो में 48 hours के अंदर red button परवाइड गरवाईड पर अभी कुछ players बोल रहे हैं कि भाई वो जो button मैंने आपको दिया है वो fake button है और उसके साथ कुछ भी नहीं है पर guys बात यह है कि तुम्हें कैसे पता कि उसके साथ कुछ भी नहीं होगा उसके साथ भी बहुत कुछ हो सकता है उसके बारे में आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा उससे पहले हम यह बात करते है कि रियल red button कहां पर मैंने तो आपको पहले कहा था कि जो red button मेरे पास है वो white ff का real red button नहीं है वो कि इसी और से मैंने लिए पर कोई ना अगर आपको real red button चाहिए तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको real red button कहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं white ff के red button के वारे में कि white ff का red button क्या है कैसे है तो white ff का red button है वो या तो macro है या फिर editing है पर जादा चांस यही है कि वो iPhone का macro है जो red button है वो iPhone का macro है और उस macro के साथ game के अंदर कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा और जिन भी प्लेयर्स के पास iPhone होगा वो red button easily कर सकते है तो white ff का तो red button ही यही है अभी हम बात करते है real red button के बारे कुश बच्चों ने last video में भी comments कहे थे कि भाई हमने यह सोच fire button भी red पर fire button red होने के बाद आपका ID भी ban हो जाएगा क्योंकि अगर आप किसी third party app का use करोगे तो आपका ID 100% ban होगा ही होगा तो अगर चाहिए आपको real red button जो कि आपको game के अंदर भी दिखे खेलते time भी दिखे तो भाई वो आप किसी app के साथ लगा सकते हो पर फिर आपका ID अब हम यह बात करते हैं कि यह जो जितने भी प्लेयर्स है या फिर यूट्योवर्स है यह उल्टे सीधे काम करके रहे हैं जैसे कि कोई बंदा अपनी sensitivity वेच रहा है कोई उल्टी सीधी फाल्टों की सैटिंग्स के बारे में बता रहा है तो कोई red button के बारे में बात बहुत प्लेयर्स नहीं बोलेंगे पिकाचू बोलेंगे पिकाचू बंदे कमेंट करते थे कि भाई अपनी सैटिंग्स के बारे में बताओ आप कौन सी सीक्रेट सैटिंग्स करते हो जिससे कि आपके इतने खतनाक headshots लगते हैं तो वाइट एफफ नहीं यह सोचा होगा कि मैं तो क दिमाग उनके पास है नहीं तो वो क्या ही कहेंगे तो वाइट एफफ ने बीस डोलर के अंदर नो स्किल सेंसी बनाई बीस डोलर शैसे दो हजार के आसपास होते होंगे इंडिन करनसी में और वाइट एफफ के जैसे और भी बहुत सरे प्लेयर्स है जोकि फाल्तू की सैट प्लेयर्स बना है और पीकाचू लोग कमेंट करते हैं कि अपनी सैटिंग्स के बारे में बताओ अब यहाँ पर वो बंदे थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं अगर वो बंदे कहेंगे कि भाई मैंने 6 साल साल प्रैक्टिस की है तुम भी प्रैक्टिस करो तो पिकाचू की YouTuberian के उपर बहुत सारी वीडियोस बनाते हैं वार्य बताते हैं और उनको फिर व्यूज आते हैं बहुत सारी सेटिंग» जैसे की टॉक्बैक हो गया स्विटेक्सेस वा गया पॉंटर स्पीड हो गया चाहला ज्य या देखा और उसके बाद 6-7 दिन के बाद मैंने एक और बंदेगा वीडियो देखा जो कि Red Button के बारे में बता रहा था तो मैंने भी सोजा कि मैं भी Red Button के ऊपर वीडियो बनाता हूं क्योंकि मुझे अपनी ऊडियन्स के वारे में बाता है भाई वो सारे gameplay वाले हैं वो practice करते हैं तो red button वाली वीडियो अपनी audience के पास गई तो हमारी audience ने वीडियो को देखा और enjoy किया पर जब ये वीडियो नई audience के पास गई Pikachu वाली audience के पास गई तो उन्होंने इसको real माल लिया कि भाई सच में red button जैसी कोई चीज होती हो और ये भी माल लिया कि उसके साथ फिर ज़्यादा headshots लगते होंगे भाई तुम कैसे मान सकते हो तुमारा दिमाग नहीं है क्या तुम कैसे मान सकते हो कि किसी चीज के साथ गेम के अंदर जादा headshots लगे और बड़ी बात तो ये थी कि मैंने अपनी वीडियो के अंदर कोई भी फेक काम नहीं किया मैंने आपको red button दिखाया और मैंने आपको ये भी कहा कि ये वाला को talkback और switch access की setting के बारे में बताते हैं कि बर्भो सीटी में जाओ इसकी value को ये रखो इसकी value को ये रखो तब तो पिकाचु ओडियंस कुछ नहीं कहती तब तो नहीं कहती कि हम तुमारा चैनल अंसब्सक्राइब करेंगे हम ये करेंगे वह करेंगे क्योंकि उनको पता ही न देखो पहले पूरे सब्सक्राइबर डाउन हो गए और फिर आप खुद देख लो कि कहां तक शायद से 80 तक सब्सक्राइबर डाउन गए और फिर देख लो बढ़ना शुरू हो गए और आभी सिर्फ माइनिस 14 दिखा रहे हैं पिकाचु ओडियंस ने ये वीडियो देखन और कौन सी चीज गलत है और हम अगर मजाग करें या फिर कुछ भी करें उनको सब कुछ पता लग जातो बास वे गाईज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बाई बाई